हेलो दोस्तों, मैं हूं आदर्श कुमार, आपका हमारे चैनल पे बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, अगर आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए, बेल आइकन को दबा लीजिए और वीडियो को, हर एक वीडियो को आप लाइक कर दीजिए, क्योंकि सारे वीडियो आपके लिए बहुत ही ज़्यादा यूजफुल होते हैं। दोस्तों, आज का जो टॉपिक है वो शॉर्ट में है, बट ये जो टॉपिक है वो है टॉपिक है कि जब हम किसी चीज़ को मैक्सिमम थिंकिंग करते हैं किसी बारे में, तो वहाँ पे हमें जो सफलता है वो बहुत कम क्यों मिलती है। मैक्सिमम थिंकिंग का रीज़न क्या होता है कि मैक्सिमम थिंकिंग करने के बावजूद भी, बहुत अधिक सोचने के बावजूद भी, विचार करने के बावजूद भी वहाँ पे जो रिजल्ट होता है बहुत ही फीका होता है। दोस्तों, इसका सबसे बड़ा कारण होता है कि लाइफ में कंसंट्रेशन की जो मजबूती होती है, डेंसिटी जिसे कहते हैं साइंस की दृष्टि से, रियलिटी ऑफ लाइफ की दृष्टि से, वो कमज़ोर हो जाती है। माना किसी क्रिया के लिए हमें कोई कार्य करना है, गोल, किसी गोल को अचीव करना है। जैसे माना कि मुझे एक लेसन कंप्लीट करना है, कोई भी लेसन है, कहाँ फिजिक्स का है, तो क्या है कि अगर मैं फिजिक्स के लेसन कंप्लीट करना है तो मेरे माइंड पे उस समय जब मुझे करना है सिर्फ ये वाला वर्क, तो उस समय मैक्सिमम कंसंट्रेशन है। लेकिन जब मैं इस बारे में सोचना स्टार्ट कर देता हूँ तो क्या होता है कि वहाँ पे माइंड की गति बढ़ जाती है और इस ऐसी कंडीशंस में कंसंट्रेशन वीक हो जाता है, जिसे कहते हैं कंसंट्रेशन की जो सांद्रता है वो कमज़ोर हो जाती है। अब यहाँ पर एकाग्रता की सांद्रता कम हो जाती है। ऐसी कंडीशन पे क्या होता है कि लाइफ जब सांद्रता बहुत कम हो जाएगी तो लाइफ में आप कितनी भी कोशिश करो, लाइफ में रिजल्ट पॉजिटिव नहीं आने वाला, क्योंकि जो रिजल्ट पॉजिटिव आता है वो कंसंट्रेशन के बल पर ही आता है। अगर आपके अंदर कंसंट्रेशन नहीं तो रिजल्ट नहीं आने वाला, ना ही वो आपके माइंड में याददाश्त रूप के, के रूप में बैठेगा, याददाश्त रहेगा, ना ही वो पॉजिटिव रिजल्ट लेके आएगा। तो क्या होता है कि वहाँ पे कंसंट्रेशन जब समाप्त होता है ना, तो पॉजिटिव रिजल्ट नहीं आता है। इसीलिए जब हम अधिक सोचते हैं तो हमें रिजल्ट बहुत कम मिलता है या बहुत फीका मिलता है। इसलिए सब ज़्यादातर कहा जाता है कि अधिक सोचने वाले हमेशा असफल ही होते हैं। इसलिए स्टार्ट करना ही बेहतर है। स्टार्ट करने के साथ साथ प्रेजेंट मोमेंट भी ध्यान रखो क्या बेटर है, और इंश्योर।